नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Rdewre में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे Reliance रिटेल के बारे में, क्योंकि यह जो Reliance रिटेल जो है वो अभी एक और नए बिजनेस में इंटर कर रहा है। उन्होंने इसके लिए दो कंपनियों के लाइसेंस एक्वायर किए हैं। पहली है बीपीएल और दूसरी है kelvinator. यह दो कंपनियां हैं जिन्होंने इनके लाइसेंस एक्वायर किए हैं। यह कंपनियों के साथ वह प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करेगी, पर ब्रांड नेम वही कंपनियों के रखेगी जो पुराने समय से चलते रहे। नाइन्टीज़ के ज़माने में यह दो कंपनियां काफ़ी फेमस थी, इनके ब्रांड। तो पूरी न्यूज़ पढ़ते हैं क्या है, तो यह सोर्सेस के ज़रिए यह न्यूज़ मालूम हो रही है अकॉर्डिंग टू सोर्सेस। इसमें देख सकते हैं उनके कौन-कौन से ब्रांड हैं। एयर कंडीशनर है, रेफ्रिजरेटर है, वॉशिंग मशीन है, टेलीविज़न है आदि प्रोडक्ट यह कंपनी बनाएगी और इनको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से अपने माध्यम से इसको बेचेगी। यह देख सकते हैं ऑफलाइन एंड ऑनलाइन, जो Reliance के जो भी ऑनलाइन के प्लेटफॉर्म है और ऑफलाइन के जो भी उनके स्टोर है उनके माध्यम से इनको सेल्स करेगी। बीपीएल कंपनी का चार्ट पैटर्न देखते हैं तो एक दिन में देख सकते हैं अपर सर्किट लग गया है दस परसेंट का। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, पाँच दिन में कंपनी ने इकतीस परसेंट तक रिटर्न दे दिया अपने शेयर होल्डर को। एक माह का चार्ट पैटर्न देखें तो नौ पॉइंट नब्बे परसेंट तक, मतलब दस परसेंट एक माह में कंपनी ने रिटर्न दिए हैं। एक साल का चार्ट पैटर्न देख सकते हैं एक सौ बीस परसेंट रिटर्न दिए हैं। पाँच साल में कंपनी सोलह पंद्रह परसेंट तक नेगेटिव है। और मैक्सिमम का चार्ट पैटर्न भी देख सकते हैं एक सत्तर परसेंट तक कंपनी डाउन नज़र आ रही है। लेकिन आपने ऑल टाइम हाई से देखे तो कंपनी नब्बे परसेंट तक डाउन नज़र आ रही है, तिरानवे परसेंट डाउन है अपने ऑल टाइम हाई से। आप अगर कोई कंपनी, बड़ी कंपनी किसी छोटी कंपनी को एक्वायर करती है तो कभी भी बड़ी कंपनी में इंटरेस्ट करना चाहिए, ना कि छोटी कंपनी में, क्योंकि ये कंपनी पहले से ही काफ़ी ज़्यादा डाउन नज़र आ रही है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.